मैं आम तोर पर ऐसे इंट्रोज नहीं करता लेकिन मैं इस समय सेकड़ो फीट नीचे एक गुफा में उतर रहा हूँ जो प्रिथवी में 5 किलो मीटर से ज्यादा गहरी है जाहे हमें ये बसंद हो या ना हो जैसे ही मैं और मेरे दोस्त जमीन को छुएंगे हम यहां भसे रहेंगे अगले साथ दिनों तक मैंने शायद कभी कुछ इतना खतरनाक नहीं किया होगा सबसे पहली चीज हमें वहां से दूर जाना होगा जहां से हम नीचे आये थे क्यों? अगर तूफान आया तो ये जगह बार की चपेट में आ सकती है समुत्रक की तरह भर सकती है और हमें डुबो भी सकती है इसलिए हम बेस कैम्प गुफा में आगे लगाने वाले हैं ये काफी अशीब है यहां की दुनिया तो अलग है दोस्ट इस गुफा की एंट्रेंस भले ही सुन्दर है लेकिन दिखावट पर नहीं जाना चाहिए हम सब ये जानते नहीं थे लेकिन अगले साथ दिन हमारी जिंदगी का सबसे मुश्कल समय होने वाला था ये बहुत बुरा आइडिया था ठीक है कुछ घंटों में अंधेरा हो जाएगा बाकी समय अपनी सप्लाइज को जुटाने में लगा दिया इनमें हर बैक का वजन 36 किलो है और जैसा कि आप फुटेज में देख सकते हैं हमने लगभग चार घंटे बिताए इसे पार करना बहुत मुश्किल है हम ये सब हमारे बेस कैम्प तक ले जा रहे हैं ठीक है हमने यहां कुछ लाइटे जला रखी है हमारे सप्लाइज वाइनली हमारे बेस कैम्प तक आ गए और अगर तुम कैमरा उधर घुमाओगे तो आपको दिखेगा वहां कितना अंधेरा है इसमें पूरा दिन लगया और इसलिए हमने कैम्पिंग के लिए कम से कम तयारी की है हमने कुछ रसिया लटकाने के लिए होल्स किये इन्हें पकड़ो, खुद को ऊपर खीचो लगता है यह बिस्तर को संभालने के लिए सही होगी और हमारे सवाइवल गाइड जोल की बदद से हमने बिस्तर लटका दिये यह पतली सी रस्ती मेरे बिस्तर को संभालेगी रात का खाना खाया और जोरदार ठंट के लिए तयार हो गए सच कहूं तो मैंने जितना सोचा था यह बिस्तर उससे कहीं ज्यादा कमफिटबल है मेरा सर इतना बड़ा क्यों दिख रहा है यह गुफा टू पॉइंट फाइफ किलोमेटर्स गहरी है और हम अभी इसके एंट्रेंस पर ही कैम्पिंग कर रहे हैं कल हमें काफी कुछ एक्स्प्लोर करना है तुम लोगों की नीन कैसी रही बुरी तरह मैं नहीं सोया बहुत ही उल्जन भरा महाल है गुफा की उपर से लगातार पानी टपक रहा है हमने अपने उपर एक टार्प डाला लेकिन फिर भी पानी हमारे बिस्तरों में आ रहा है मैं एक आइडिया दू चलो अपनी कैम को और बहतर बना दे हमें इन टाप्स को जोड़ देना चाहिए ताकि यहां सोते वक्त हम सूखे रहे बहुत अच्छा इडिया है मैं सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं हूँ ठीक है मेरा बिस्तर यहां तक निकलता है कैये कोई मजाक है मैं अभी यह भी अपने बिस्तर से निकला था यार और हमें उस समय समझ नहीं आया लेकिन ये गढ़ा लगभग 40 फीट गहरा है तो जब शॉन और मैंने सूपर टाप पर काम करना शुरू किया मैक और काल ये देखने गए कि ये गढठा कितना खतरनाक है वहाँ उपर मेरा बिस्तर देख सकते हो मैं वही सोया था अब ये देखो क्यूंकि यहां सब कुछ एक जैसा देखता है और गुफा में हमें ट्रैक करना शायद काफी मुश्किल होगा इसलिए इस मैप पर आप देख सकते हैं कि हमारा बेस कहा है और वो कितनी दूर जा रहा है जब तक बॉइज एक्स्प्लोर कर रहे हैं मुझे और शॉन को कैंट पर काम करना पड़ रहा है यहां ये स्लीपिंग बैक क्यों पड़ा है इसमें टॉयलेट जैसी पदबू आ रही थी यह? लेसन नमबर वान किराए के स्लीपिंग बैक्स मत ले ना हम्ने स्लीपिंग बैक्स कर लिए? मुझे भी नहीं पता हम यह स्लीपिंग बैक्स खरीदे क्यों नहीं? हम टाप्स को जोड़कर एक बड़ा टाप बना रहे हैं मेरी जिंदेगी अब बस इस रस्टी के सहारे है और इस बीच मैक और काल अब भी गड़े में थे और आखिरकार वो कुछ समय बाद नीचे पहुँच गए हमें इस वक्त कैम्प पर काम करना चाहिए हाला कि उन्हें वापस आजाना चाहिए था काल और मैक ये देखना चाहते थी कि वो कितनी गहराई तक जा सकते है लेकिन इन दोनों को नहीं पता था कि ये नदी पूरे गुफा में पहली हुई है जिसका मतलब है कि हमें इसमें कुछ समय बिताना पड़ेगा लो आगए है कैदों की खाना बन चुका है हाँ बन चुका है सही कहाँ एक नया घर है ना लेट्स गो अब हमारे पास एक चछत है या बात है मानना पड़ेगा तुम लोग ने कमाल कर दिया और हमने फार पिट को इस चोटी सी गुफा में रखा है तो क्या कहते हो गरम है काफी कोजी है ये चट्टाने यहां गर्मी को कैद करती है और उपर से आने बाले टॉयलेट को ब्लॉक करती है तो टॉयलेट नहीं और एक सूखी रात की नींद के बाद हमने जोल हमारे सवाइवल एक्सपर्ट को मदद के लिए बुलाया ताकि हम गुफा के अंत तक पहुँच सकें चलो देखते हैं हम गुफा के कितनी गहराई तक पहुच सकते हैं ध्यान रहे कि हम अभी इस विशाल गुफा के शुरबात में हैं और हमारा गोल है इसे पूरी तरह से पार करना अफकोर्स मिन अपनी जान गवाई ओ माई गॉश यह तो बहुत गहरा है तुमने अब तक कुछ नहीं देखा हम गुफा की गहराई में जा रहे हैं ठीक है दोस्तों अपने पेट अंदर कर लो यहां मामला टाइट होने वाला है मुझे नहीं लिगता मैं इसमें फिट हो प देखो तो यह कितना शांदार है रोशनी इतनी तेज है कि मैं देख भी नहीं सकते मैं तो अंधा हो रहा हूं ओ नहीं ओ नहीं सोचने पर लग रहा है कि शायद हमने इसका सबसे अच्छा इस्तमाल नहीं किया रास्ता दिखाओ और इसी तरह हम आगे बढ़े संभलके यहा से चीजे दिलजस्त हो जाती है क्या यह क्या है तो अब से वेट सूट पहनने होंगे हम सब तैरने वाले हैं कल मैक और काल इसके बारे में मजाग कर रहे थे लेकिन इस गुफा के एडवेंचर का बाकी हिस्सा एक जमा देने वाली नदी में होता है वेट सूट ही एक तरीक और साथानी से इनके बीच से गुजरना होगा धीरे धीरे चलो इससे तुम्हारे पैर पीछे जाएंगे ठीक है मैं नदी में जा रहा हूं ध्यान से लेफ साइड की दिवारों को फॉलो करो यह बहुत ठंडा है तुम कर लोगे जीमी बतानी में फिर धूपाऊंगे या न मुझे ठर लग रहा है तुम कर सकते हो चारी रखो देखो यह कितना मुश्किल है हाला कि यह बड़ा मुश्किल था पर आगे आने वाली मुश्किलों के सामने यह कुछ नहीं हमने कर दिया हम 10% काम पूरा कर चुके हैं जिसका मतलब है कि यह बस एडवेंचर की शुरबात है और अंत तक खौचने के लिए अभी 2 किलोमीटर पाकी है जैसा कि तुम देख सकते हो इस गुफा में 24 घंटे बारिश होती रहती है इसलिए मैं हमारे लिए एक आराम दायक जगा बना रहा हूं ताकि हम सुके रहे मुझे जानना है कि आगर मैं यहा नहीं होता तो यह हमें जल्दी चलना चाहिए क्योंकि अब हमारे शरीर गिले हो चुके हैं इसलिए तापान तेजी से गिरने वाला है यह इतना मुश्किल क्यों है सबसे बुरी बात यह है कि हम जितना इस तरफ आगे बढ़ रहे हैं हमें उतना ही वापस अपने क्याम तक जाना होगा हमारा अगला अब्स्टिकल पानी से बाहर हो सकता है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो आसान होगा क्या यह मकडी का जाल है पर यहां मकडी है ही नहीं इसका मतलब वो हमपर हो सकती है तुम्हारे उपर उपर है हमें आज के लिए वापस रौटना होगा और केंप में जाना होगा मैं अरस हैमत हूं तुम सीफ्टी एक्सपर्ट से अरस हैमत नहीं हो सकते थिर भी मैं आस हैमत हूं जो भी हो, हमें इनकी बात माननी होगी. हमने फिल्म बनाने और फ्लेर के साथ खेलने में बहुत समय बरबाद कर दिया. इस हब तक कि हमें अभी रिस्टार्ट करना होगा और इस मिशिन को कल फिर से शुरू करना होगा. शॉल, हम वापस आ गए! जब हम नहीं थे, तब तुमने क्या किया? उमीद है कि आप कोई गिला नहीं होगा. जनी पता था, तुमने लाइट्स पैक की रहे हैं, यह शांदार है, ना? तीसरा दिन बहुत मज़ेदार था, मैं आपसे कल मिलता हूँ. हमारी तीसरी और बुरी रात के बाद, अगली सुभा हमारे दिमाग में बस एक ही चीज थी. एक गर्म शावर मिल जाए, तो अभी मेरी जान बढ़ सकती है. हाँ, शावर लेना सच में शांदार होगा. मैंने शावर नहीं लिया है, तीन-चार दिनों से. जैसा कि आप सोच सकते हैं, गुफा के अंदर नहाना आसान नहीं है. नदी के तल तक सुरक्षट पहुचने के लिए, हमें उस जगह तक हाइक करना पड़ा, जहां से हमने शुरू किया था. ओ माइ गॉड, मुझे अपना दिमाग फील हो रहा है, मैंने कभी ऐसा फील नहीं किया. तेरा सर पूरी तरह से चम गया है. अब अपना सिर्ष उखाने के लिए ड्रोन का इस्तिमाद करते हैं. आज़ा, अज़ा, रुको, रुको, यह एक्चिली काम कर रहा है. हाँ, यह काम कर रहा है. जब तुम्हारे पास ड्रोन हो, तो हैर ड्रायर की क्या जरूरत? और सूखने के बाद, हम अपने आगे की प्लानिंग के लिए जोल के साथ बैठे. यह क्या है जोल? यह गुफा का मैप है. पिशली बार, हमें तेज बहाव की वज़े से रुखना पड़ा था. लेकिन बारिश धीमी हो गई है, इसलिए हमें कल गुफा के अन तक पहुँशने का मौका मिल सकता है. इसमें बहुत मजा आने वाला है. पहले, हमें कल की तरह कुछ उसी बहाव को पार करना होगा, बड़े चटानों से कूटना होगा और खुर्दरी पत्थरों से बचना होगा. और अगर हम सब कुछ पार कर पाए, तो फाइनली हम खुबसूरत ग्लो वाम चिंबर तक महँश पाएंगे. हमें मत बताना कि वो कैसा दिखता है, वो हमारा सप्राइज होगा. तुम्हें लगता है हम ये कर पाएंगे? वो, नहीं, ये सब अभी मत सोचो, हम कर सकते हैं. कल की अच्छी तरह से प्लाणिंग करने के बाद, हमने आराम किया और अपनी एनरजी वापस पाने के लिए फीस्टिबल स्मोर्स बनाएं. सब लोग चियर्स! ओ, जोल अपना पहला फीस्टिबल स्मोर्स खाने वाला है. ओके, जोल, बी आउनेस्ट, ये अच्छा है. तुम्हें अच्छा लगा? अँच्छा लगा. हमने चॉकलेट को पहले क्यों नहीं निकाला? अब ये दस गुना ज्यादा मज़ेदार हो गया. सच में, अगर आपने फीस्टिबल्स के साथ स्मोर्स नहीं ट्राइ किया हैं, तो आप बहुत कुछ मिस्स कर रहे हैं. कल, हम पूरी गुफा की खोज करने वाले हैं. कल मिलते हैं. तो हमने जितना हो सके सोने की कोशिश की, और कल की एडवेंचर, यानी गुफा के अंद तक जाने की तयारी की. हम अपने जीवन के सबसे खतरनाक जर्णी पर जा रहे हैं. तीसरे दिन के एक्सपीरियंस और फिल्मिंग पर कम ध्यान देने की बज़ह से, हम सब तेजी से आगे बढ़ पा रहे थे. ये पानी ठंडा है. पिल्कुल कल किते रहे हैं. शबाश. और अपने सब्वाइवल के चांसेस को बढ़ाने के लिए, हम जोल के साथ एक और सब्वाइवल एक्सपर्ट को भी लाए. तीसरे दिन हमें यहीं पर रुपना पड़ा था. अब हम कैसा कर रहे हैं? हम बहुत बैतर कर रहे हैं. हमारे पीछे पूरी तरह से अंधेरा है. हम कहां जाए? ये जगे नेरो होती जा रही है. धारा भी तेज है. तो हम दिवारों का साहरा लेकर चड़ने की कोशिश करेंगे. तो चलो शुरू करते हैं. पहली चटान पर तुदो, खोने के आज़ पास भी कुछ अच्छी चटाने हैं, जिनका साहरा ले सकते हो. यहां कितना अंधेरा है? अब कोई बेश नहीं है. मेरे पैर जमीन से बहुत ऊपर है. क्यूकि हम जमीन तक नहीं पहुँच पा रहे, इसका मतलब यह है कि अगर हमने अभी जाने दिया, तो हम सीधे पानी के धार में वह जाएंगे. जोल, अब हम क्या करें? अपना हाथ में यहाँ पर फसाओ, पकड़ अच्छी मिलेगी. अगे, मुझे नहीं पता, मैं कहां जा रहा हूं जोल. यह पानी मुझे पहा ले जाएगा. मैं यह कैसे करूँ? तुम्हें खुद को वहाँ पर लाना होगा और फिर यह बहुत असान हो जाएगा. मैं अंदर जाओ? हाँ, होल में. हाँ, वेलकार. यह आज तक का सबसे खतरनाक चालेंज होगा. हम गुफा के पहले से कहीं ज्यादा गहराई में हैं. और अब हम हमारे पहले आप्स्टिकल के करीब पहुचने वाले हैं. असल में पानी बार-बार घूम रहा है. तो अगर तुम इसमें गिरते हो, तो यह तुम्हें नीचे ले जाएगा और वहीं रोकेगा. अगर हम गिर गए, तो मर जाएंगे. हाँ. ओके, तो मौत का खत्रा है. मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि हमें ये सब करना पड़ेगा. बहुत अच्छे. हाँ, यहाँ पर. अब मैं अपना पैर यहाँ रखूँ. हाँ, मिलकुल. ठीक है. ओ, याँ. जो अवेंजर्स से कम नहीं. और ये साबित करने के लिए कि वो कितना बड़ा एक्सपर्ट है. उसने हम पर फ्लेक्स करने के लिए एक चटान से कूट कर दिखाया. ओ माइ गॉड. तुम पागल हो. कौन है जो थोड़ा पागल है? कोई तो है जो करना चाहता होगा. मैं पागल हूँ. ये मत कहना कि तुम्हें भी ये करना है. क्या बोल रहे हो? मैं अभी करना हूँ दोस्त. चलो जो. गुड लग मैक. जिमी ने मुझसे अब तक जो भी करवाया. उसके सामने ये कुछ भी नहीं है. त्री, चू, वान. क्या तुम्हें ये करोगे? नहीं. आगे बढ़ते हैं. वरना हम आखिर तक नहीं पहुचेंगे. ओ माइ गॉड. हमेशा हम पानी के बहाब के उल्टा ही क्यो जाते हैं? मैं शायद इसमें बहाब जाओ. मुझे शायद हार ही मानने नी चाहिए. पानी के नीचे नुकीले पत्थर है. तुम उन्हें देख नहीं सकते, तो संभल कर चलना. ओ माइ गॉड. पानी और गहरा हो रहा है. मैं नहीं कर सकता. मुझे पैर किसी चीज़ पर अखने होंगे. और अगर नुकीले पत्थर काफी नहीं थे, तो हमारे हर कदम के साथ… ब्रो, मुझे कुछ दिखाईनी दे रहा. ये डराबना है. ये गुफा और भी अंधेरी, टाइट और खतरनाक हो गई, जिससे हमने सोचना शुरू कर दिया, कि क्या हम सच में फिनिश लाइन तक पहुच पाएंगे? मैं बस, मैं थर्किया हूँ. ये, गुफा अब और भी मुश्किल होने वाला है, और मुझे आप सबको कुछ दिखाना है, जोल मुझे तुमारा बैग देना, थैंक यू, पता है तुमारे बैग में अब तक क्या था? नई, मुझे इसके बारे में नहीं पता. मैं इमानदारी से कहूँगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो मैंने पिछले पाच घंटों में जहेला है, मैं इस वक्त इसके बारे में कुछ बताने की हालत में नहीं हूँ. तो एक महीने बाद जब हमने ये शूट किया, तब मैंने पूरा गुफा का सेट बनाया, अपना फ्यूचर जिमी का नेम टैग पहना और फिर कहा, हेई, मैं फ्यूचर जिमी, और मैं आपको हमारे नए टॉइस के बारे में बताऊंगा, Mr. Beast Lab Swarm. ये collectible toys है, जिसमें 190 से ज्यादा unique characters है, जिन्हें आप collect कर सकते हैं. और cool बात है कि पता करने के लिए कि आपको कौन सा character मिला है, आप इस tube में पानी डालते हो, इसे हिलाते हो, और Swarm's आपकी आँखों के सामने आ जाते हैं. और product का demo दिखाने के लिए हमने इस Swarm Tube का एक बड़ा version भी बनाया है, इस tube को पानी से भर दिया, आपको इतना पानी नहीं चाहिए होगा क्योंकि ये एक बड़ा tube है, ठीक है, अब ये पानी से भर गया है, तो Mac इस tube को shake करेगा, मुझे लगता है इतना काफी होगा ना, मु जोल ये तुम करो, और फिर पानी से निकलेंगे वो दो Swarm's जो आपको मिले है, ये सबसे rare वाला है, Hyper Crow, मैंने ये सिर्फ 1000 बनाया है, जोल ये तुम रख सकते हो, और ये तुम्हारा है, वाल को क्या मिलेगा, मेरे पास सिर्फ दो है, सिर्फ Swarm's ही नहीं, हमने ये action figure Panthers भी जो इन Brief Cases में आते हैं, और एक Mutator जो Swarm's की तरह ही खरीदने पर बहुत ही शांदार तरीके से रिवील होता है, ये मुझे काम मिलेंगे, काफी अच्छा सवाल है, Mr. Beast के Lab Toys अब दुनिया भर में हर जगा अवे लेबल हैं, जहां से आप खिलौने खरीदते हैं, ये सवाल का है, दोस्तों ये धर्दी जैसा बिल्कुल नहीं लग रहा है, जो रौशनी आप यहां देख रहे हैं, वो असल में छोटे-छोटे बायो लुमिनेसिंट ग्लो वर्म से बनती है, ये तो मिल्की वे गैलेक्सी जैसा लग रहा है, वाउ, इस पल ने और इस व्यू न आए, और मैं ठक गया हूँ, मुझे नहीं लगता मैं सो पाऊंगा, मैं परिशान हूँ क्योंकि काफी देर हो गई, वापसी का सफर बहुत आसान है, क्योंकि हम बस धारा के साथ बह रहे हैं, क्योंकि आप पहले ही सफर देख चुके हैं, हम वापसी का सफर जल्दी पुरा करेंगे, लेकिन सच में ये पूरा ट्रिप बहुत लंबा चला, वापस पहुचने से पहले हमारा छटा दिन शुरू हो गया था, शान, शान, कैसे हो दोस्तु, मुझे तुम सब की चिंता हो रही थी, फाइनली हम आ गए, चलो चलते हैं, हमारे पास आग के पास बैट कर ख मुझ खाना खाने की एनरजी बची थी, ये बहुत ही रोमान चक दिन था, मैं आप सब से कल मिलता हूँ, या फिर शायद आज ही, आज छटा दिन है, हो सकता है, मुझे नहीं पता, इतनी लंबी और ठका देने वाली ट्रिप के बाद भी, मैं कुछ भी कर लूँ, लेकिन जिन्दा दफन होकर बिताए, और साथ दिन एक राफ्ट पर, और सच कहूं तो, मुझे लगता है, ये उन सबसे ज्यादा मुश्किल है, तुम हमेशा गीले और ठंडे रहते हो, मेरा शरीर बार बार इन कठोर पत्थरों से टकरा रहा है, और दर्द हो रहा है, 90% समय ये ग रापिट्स को पार करना, हम सब का मिलकर बिस्तरों में हसना, सारी मुश्किले इसके लायक है, जब आप अच्छे लोग उनके साथ होते हो, ये गीली, धंडी, पत्थरों से भरी हुई, मुश्किल गुफा, हमारी जिन्देगी का सबसे खूबसूरत सफर बन जाता है, हम तब तक नहीं जा सकते, जब तक सब कुछ साफ नहीं हो जाता, और सब कुछ से मेरा मतलब है सब कुछ, चलो, यहां से निकलते हैं, और गुफा के शुरुवात में वापस पहुचने के बाद, भार की दुनिया कितनी अच्छी लग रही है, हमारे पास जोल के लिए एक और सप्राइस था, जाने से पहले, जोल, तुम्हें थैंक यू कहने के लिए, हम तुम्हें पचास हजार न्यूजिलेंड डॉलर्स दे रहे हैं, तो ये हर इंसान के लिए दस हजार है, जन्हें तुमने जिन्दा रखा, ओ गॉश, थैंक यू सो मच जिम्या, चलो चलते हैं, जोल, अब ये सब निटा लिया ह तो चलो चलते हैं, साथ लंबे दिनों के बाद हम आखिरकार घर जा रहे हैं,